दोस्तों, आलू गोभी की सब्जी हर किसी को बहुत पसंद होती है और आज मैं आपको झटपट बन जाने वाली बहुत ही टेस्टी भुनी हुई आलू गोभी की सब्जी की रेसिपी देने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे तैयार करना है।
Hello everyone, welcome back to Richa's Manor.
तो दोस्तों, ये सब्ज़ी हम बनाएंगे उबले हुए आलू से, जिससे ये बहुत ही झटपट बन जाती है और काफ़ी ज़्यादा भुनी हुई लगती है। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो हरे लहसुन ले लिए हैं और गोभी को इस तरीके से काट लिया। ये करीब 600 से 700 ग्राम गोभी है, बहुत ज़्यादा बड़े पीसेस नहीं करने हैं। चार उबले हुए आलू मैंने लिए हैं, इनको छील लेना है इस तरीके से और इनको हम काटेंगे बड़े बड़े पीसेस में। ये ध्यान रखिएगा, जो ये उबले हुए आलू हम ले रहे हैं ये थोड़े से टाइट होने चाहिए, ज़्यादा गले हुए रहेंगे तो सब्ज़ी उतनी टेस्टी नहीं बनेगी और आलू फूट भी जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने बड़े बड़े पीसेस में इसको कट कर लिया है और हरे लहसुन को मैंने चॉप कर लिया है। अब कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें मैंने पाँच से छः बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है, उसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाला है और दो सूखी हुई लाल मिर्चें। इसमें हम कटे हुए हरे लहसुन को ऐड कर देंगे, थोड़ा सा इसको भुनेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हो तो आप इस जगह पर अदरक का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम डालेंगे इसमें हरा कटा हुआ धनिया। इस वाली रेसिपी में हरे धनिए का बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है, तो स्टार्टिंग में भी हमने हरा धनिया डाला है और उसके बाद हमने एक मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप करके ऐड किया है। इसमें डालेंगे हम हींग, थोड़े अच्छी मात्रा में डालिएगा क्योंकि गोभी को डाइजेस्ट करने के लिए हींग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। तो इसको मैंने जो है भून लिया है प्याज को और थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो जाए, बस इतना हमें चाहिए, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। इसके बाद एक छोटे साइज़ का टमाटर मैंने बारीक चॉप करके ऐड कर दिया है और इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। ये देसी टमाटर है तो हल्का सा खट्टा सा टेस्ट आएगा इससे। तो इसको हमने जब भून लिया अच्छे से, आप देखोगे इसका पानी सूख गया है। इसके बाद हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। तो इसमें मैंने दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और चौथाई छोटा चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाला है। हल्दी पाउडर हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि इस सब्जी को हम बहुत ज़्यादा पीला नहीं बनाएंगे। तो अब इसको अच्छे से भून लें मसाले को और मैंने यहाँ पर इसमें उबले हुए कटे हुए आलू ऐड कर दिए हैं। अभी आलूओं को हमें थोड़ी देर अच्छे से इस मसाले के साथ भूनना है। और यहाँ पर स्टार्टिंग में मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल ज़्यादा लिया था, पाँच से छः बड़े चम्मच मैंने ऐड किया था क्योंकि यहाँ पर मैंने गोभी को फ्राई करके ऐड नहीं किया है। अगर आप गोभी को फ्राई करके ऐड करना चाहते हो तो आप चार बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हो सब्जी को बनाने के लिए। तो आलू को तीन से चार मिनट फ्राई करने के बाद मसालों के साथ इसमें मैंने गोभी ऐड कर दी है और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो आप स्वाद के अनुसार नमक भी डाल सकते हैं और यहाँ पर इतनी सब्जी के लिए मैंने करीब सवा चम्मच नमक का यूज़ किया, एक चम्मच और ज़रा सा और, तो बिल्कुल परफेक्ट नमक रहता है इसमें। तो आप इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए और अब हम इसको ढककर पकाएंगे। बहुत जल्दी से पक जाती है ये सब्जी क्योंकि आलू इसमें उबले हुए हैं तो गोभी को पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है।
एक बार जब आप इसको ढककर पकाओगे और ढक्कन खोलोगे तो आपको आधी पकी हुई पहले से नज़र आ जाएगी ये। इसमें अब हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और वापस इसको ढककर हम पकने के लिए छोड़ देंगे। जब आपको लगता है कि सब्जी अच्छे से पक गई है और गोभी अच्छे से गल गई है तो इसको हम गार्निश करेंगे धनिया पत्ती के साथ। तो ये देखिए सब्जी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और अब जैसे मैंने पहले बोला था इसमें बहुत सारी धनिया पत्ती यूज़ होने वाली है, तो यहाँ पर मैंने ढेर सारे हरे धनिया को काट कर ऐड कर दिया है और दो हरी मिर्चों को स्लिट करके छोटे पीसेस में करके ऐड कर दिया है। तो बस हमारी सब्जी रेडी है और चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। इस सब्जी को आप पराठे रोटी के साथ ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और जैसे मैंने बोला बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होती है। आई होप आप सबको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक take care and thank you for watching. Video पसंद आया हो तो इसको लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा।